IPL 2020 का नाम सामने आते ही फैंस के बीच में एक्साइटमेंट देखने को मिलती है। इस बात की वो अपनी अपनी टीम को फुल सपोर्ट करेंगे और उनका हर मैच देखेंगे, हर प्लेयर को सपोर्ट करेंगे। लेकिन ऐसे में कुछ खास टीमें होती हैं जो सबका दिल जीतते हैं, तो कुछ टीमें ऐसी होती हैं जो काफ़ी मुश्किल मैच को भी जीत जाती हैं उनके अच्छे प्लेयर की बदौलत, जिनमें Chennai Super Kings, Royal Challenger Bangalore, Kolkata Knight Rider की तरफ से आंद्रे रसल जब खेलते हैं तो ज़्यादातर मैच जिताते हैं। तो ऐसे में हम कैसे भूल सकते हैं किंग्स इलेवन पंजाब टीम को भी। जी हाँ दोस्तों, किंग्स इलेवन पंजाब टीम का रिकॉर्ड यूएई के मैदान पर काफ़ी खास है, क्योंकि 2014 में जब जितने भी मैचेस खेले गए थे उनको वहाँ पर एक भी हार का सामना नहीं करना पड़ा था। तब ग्लेन मैक्सवेल ने अपनी जादुई करिश्माई बल्लेबाजी के चलते सभी का दिल जीता था। लेकिन अब किस प्रकार से आने वाले समय में किंग्स इलेवन पंजाब की टीम ये काफ़ी अहम होगा कि सामना करेगी बाकी कठिन टीमों का। बता दें दोस्तों, तेरहवें सीजन में सफलता हासिल करने के लिए टीम को पुनर्गठित किया गया है, लेकिन पंजाब की टीम को सुनिश्चित करना होगा कि वह अच्छी शुरुआत को नहीं गंवाए और टीम में विदेशी खिलाड़ियों का बैलेंस सही रखे। यानी कि पंजाब की टीम ने पिछले साल नीलामी में काफ़ी पैसे खर्च किए और अपने मिडिल ऑर्डर को मजबूत करने के लिए और डेथ ओवरों की गेंदबाजी की कमियों को दूर करने के लिए नौ खिलाड़ियों को खरीदा है। मिडिल ऑर्डर में ग्लेन मैक्सवेल की वापसी और शेल्डन कॉटरल और क्रिस जॉर्डन के रूप में डेथ ओवरों की गेंदबाजी के विकल्प हासिल करने से दिख रहा है कि टीम ने अपनी कमियों को दूर कर लिया है। जो पिछले सीजन में उन्होंने कमी दिखाई थी कि उनका मिडिल ऑर्डर मजबूत नहीं था और डेथ ओवर में कोई गेंदबाजी अच्छी नहीं करता था, तो उनके पास क्रिस गेल और kl राहुल जैसे खतरनाक सलामी जोड़ी हैं और उनके बाद मयंक अग्रवाल भी ipl में अपने इंटरनेशनल सफलता को दोहराने का लक्ष्य बनाए हुए हैं। पंजाब को साथ ही निकोलस पूरन को नियमित रूप से खिलाने का तरीका भी ढूंढना होगा, क्योंकि वेस्टइंडीज़ का ये खिलाड़ी कैरेबियाई प्रीमियर लीग में सफल अभियान के बाद यहां पहुंचा है। लेकिन kl राहुल के सामने कुछ बड़ी चुनौतियां होंगी कि लीग चरण में ज़्यादातर हिस्से में मिडिल ऑर्डर में मैक्सवेल का साथ देने के लिए मनदीप सिंह या सरफराज खान के मौजूद रहने की उम्मीद है। यह सीज़न राहुल की कप्तानी के लिए भी बड़ी परीक्षा होगा, जिन्हें सलामी बल्लेबाज के तौर पर दो सीजन में शानदार प्रदर्शन के आधार पर टीम का कप्तान बनाया गया है। जैसा कि वह खुद कह चुके हैं कि उन्हें इस दबाव भरी चुनौती से निपटने के लिए मुख्य कोच अनिल कुंबले और बाकी सहयोगी स्टाफ पर निर्भर रहना होगा। यानी कि ये कहा जा सकता है कि अनिल कुंबले और kl राहुल की जोड़ी इस साल 2020 का खिताब जीतने के लिए पूरी तरीके से तैयार है, क्योंकि उन्होंने अपने मिडिल ऑर्डर को मजबूत कर लिया है, डेथ ओवर के तेज गेंदबाजों को भी मजबूत कर लिया है। शुरुआत उनकी kl राहुल और बाकी खिलाड़ी दिला ही देते हैं, लेकिन क्या उस सफलता को बनाए रखेंगे, क्योंकि सीजन जैसे जैसे आगे बढ़ता है टीमें मैचेस हारने लगती हैं और उनका हौसला भी कम हो जाता है। बताया दोस्तों कि कोटरल और जॉर्डन के अलावा तेज गेंदबाजी में अन्य विकल्प भी मौजूद हैं। भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी को कौन भूल सकता है, जेम्स निशाम को कौन भूल सकता है, हार्डस विलोजन, दर्शन नलकंडे, अर्शदीप सिंह और ईशान पोरेल है।
तो वहीं संयुक्त अरब अमीरात की पिचों पर स्पिन की बड़ी भूमिका निभाने की उम्मीद है, लेकिन किंग्स इलेवन पंजाब के पास आर अश्विन के जाने के बाद इस विभाग में कोई बड़ा नाम नहीं है। मुजीब जादरान की एकमात्र बड़ा स्पिनर है, लेकिन उन्होंने पिछले साल पाँच मैचेस खेले हैं जिसमें केवल तीन विकेट चटकाए हैं। उन्होंने राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली से ऑफ स्पिनर के गौतम और बाएं हाथ के स्पिनर जे सुचित को लिया है। हालांकि उम्मीद लेग स्पिनर रवि बिश्नोई से लगी होगी, क्योंकि उन्होंने 2020 अंडर 19 विश्व कप में प्रभावित किया था। मैक्सवेल इस बात को लेकर काफ़ी सेटिस्फाइड कर सकते हैं कि पिछली बार जब टूर्नामेंट का कुछ हिस्सा यूएई में खेला गया था, किंग्स इलेवन पंजाब के लिए उनका सफ़र शानदार रहा था। तब 2014 में इस ऑस्ट्रेलियाई ने 16 मैचों में पाँच सौ बावन रन बनाए थे, जिससे टीम अब तक के अपने एकमात्र फाइनल में पहुंची थी, लेकिन वहां पर कोलकाता नाइट राइडर टीम की तरफ से उनका हार शिकस्त लगी थी, उपविजेता रही और अंतिम बार टीम प्लेऑफ में पहुंची थी। साल 2014 एक ऐसा ही साल था जिसमें किंग्स इलेवन पंजाब फाइनल तक पहुंच पाई थी। लेकिन बात करें साल की टीम की, जिसमें कुछ माहिर खिलाड़ी हैं, तो बात करें पूरी टीम की जो खिलाड़ी गए हैं यूएई, उसमें शामिल हैं KL Rahul, Chris Gayle, Mayank Agarwal, Nicholas Pooran, Glenn Maxwell, James Neesham, Chris Jordan, Mohammed Shami, Mujeeb Zadran, Sheldon Cottrell, Hardus Viljoen, Darshan Nalkande, Harpreet Brar, Arshdeep Singh, Mandeep Singh, Sarfaraz Khan, K Gautam, J Suchith, Ravi Bishnoi, Deepak Hooda, Tajinder Dhillon, Prabhsimran Singh और मुरुगन अश्विन। ये खिलाड़ी हैं जो किंग्स इलेवन पंजाब की टीम से खेलते हुए दिखाई देंगे, समय समय पर अपनी अपनी अहम भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे। लेकिन क्या आपको लगता है कि पंजाब की टीम इस बार फिर से वही कमाल दिखा पाएगी जो उन्होंने साल 2014 में दिखाया था? क्या ग्लेन मैक्सवेल की वही पारी हमें देखने को मिलेगी? एक एक मैच में पचानवे पचानवे रन की वो पारी कौन भूल सकता है? नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स से दीपक की रिपोर्ट।